अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रबिया और आप देख रही हैं मेरा YouTube channel kitchen with Rabiya. तो आज मैं आपके साथ गार्लिक पराठा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो गार्लिक पराठा बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, मैदा लिया है मैंने 1 कप, गंदम का आटा लिया है 1 कप। जितना हम मैदा लेंगे उतना ही गंदम का आटा लेंगे। कुटी हुई लाल मिर्च ली है 1 खाने का चम्मच, नमक 1 खाने का चम्मच, हरा धनिया, मीठा सोडा लिया है 2 चुटकी, लहसुन लिया है 3 से 4 जवे जिसको मैंने बारीक काट लिया है, पानी लिया है 1 ग्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मैंने एक बाउल लिया है, इसमें मैं डालूंगी मैदा, गंदम का आटा, नमक, कुटी हुई लाल मिर्चें, बेकिंग सोडा। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। अब मैं इसमें पानी ऐड करूंगी, मिक्स करेंगे इसे। बैटर हमारा ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने इसमें दोबारा पानी ऐड किया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। साथ ही मैं इसमें लहसुन और हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। अब मैंने एक पैन लिया है, इसे मैंने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब मैं बैटर को इसमें डालूंगी और इसे फैला लेंगे। इस तरह इसके किनारों पे ऑयल डालेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। अब मैं इसकी साइड चेंज करूंगी, इस साइड से भी ऑयल लगाएंगे। प्लेट रख के इसकी साइड चेंज करेंगे। इस तरह ऑयल लगा लेंगे इस पर। इस तरह प्रेस कर लेंगे साइडों से ताकि अच्छे से पक जाए। दोनों साइडों से इसे अच्छे से पका लेंगे। तो पराठा हमारा तैयार है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ।
तो तैयार है हमारा बहुत ही मज़ेदार गार्लिक पराठा। ये बहुत ही मज़े का बना है। आप इसे ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।